सबसे पहले गुलाब जामुन के लिए हम चाशनी बनाएँगे। तो पैन या कढ़ाई ले लें, उसमें एक कप चीनी मिलाएँगे। फिर इसमें डेढ़ कप पानी मिलाएँगे। एक कप चीनी ली है तो इसमें डेढ़ कप ही मिलाएँगे। चलाते हुए मिक्स करेंगे जिससे कि चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए। चीनी मेल्ट हो गया है तो इसमें कुछ केसर के धागे मिलाएँगे और इसे मिक्स कर देंगे, इससे चाशनी का टेस्ट अच्छा आएगा। तो एक दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस चीनी मेल्ट हो गया है, एक दो बॉयल आ जाए, बस इसे फ्लेम को इस समय ऑफ़ कर देंगे। एक बड़ा सा बॉल ले लेंगे, उसमें हम गेहूँ का आटा डालेंगे आधा कप, जिससे आटा से रोटी बनाते हैं वही यूज़ करना है। फिर इसमें आधा कप मिल्क पाउडर डालेंगे। दोनों की मात्रा बराबर ही रखना है। जो मैं मिल्क पाउडर यूज़ कर रही हूँ ये ये डी का है, आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। फिर इसमें one fourth teaspoon baking soda मिलाएंगे। वन एंड हाफ टी स्पून इसमें घी डालेंगे, पहले एक चम्मच और फिर आधा चम्मच, तो ये वन हाफ टी स्पून हो गया। सभी चीज़ों को अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। गेहूं के आटे के रसगुल्ले एक बार ज़रूर बना कर देखिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगी। हाफ कप नॉर्मल दूध लिए हैं तो इसमें थोड़ा थोड़ा मिल्क डालकर इसे गूंदेंगे। इसमें अभी मिल्क और डालेंगे, ऐसे मिक्स करते हुए फिर गूंदेंगे। इसको ज़्यादा गीला नहीं करना है आपको, इसीलिए मिक्स करते हुए इसे गूंदते जाएंगे और जब कम लगे तो मिल्क और डालेंगे। तो इसमें भी हम दो चम्मच और डालेंगे। इसमें टोटल हम सात चम्मच मिल्क डाले हैं। तो आटे को मैं गूंद ली हूँ। अब इसे दो मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं।
रेस्ट किए हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं तो प्लेट को मैं हटा देती हूँ। आटा जो मैं गूंदी थी वो थोड़ा टाइट है क्योंकि इसमें मिल्क पाउडर भी मिलाए हैं ना तो ये थोड़ा टाइट है। तो इसमें एक चम्मच मिल्क डालकर इसे एक बार और अच्छे से गूंद लेते हैं। तो मैं इस तरीके के अच्छे से गूंद लिया है। ये देखिए इस तरह का सॉफ्ट होना चाहिए। तो चलिए बॉल्स बना लेते हैं। मैं गुलाब जामुन के लिए गोल का शेप दे रही हूँ। आप चाहें तो लंबे वाले से आकार में भी बना सकते हैं। आपको जो साइज़ पसंद है वो आप उस हिसाब से आप रेडी कर सकते हैं। मैं इस तरीके से पहले मीडियम साइज़ के लोई रेडी कर लेती हूँ। गुलाब जामुन के लिए मैं बॉल्स बना लेती हूँ। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि अगर आपका आटा टाइट है तो वो फ्राई करते समय फटने लगेंगे और अगर गीला है तो वो अच्छे गुलाब जामुन नहीं बनेंगे। तो बस इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है आटा गूंदते समय। सारे बॉल्स मैं रेडी कर ली हूँ फ्राई करने के लिए। ऑयल हमारा मीडियम हीट का ही गर्म है तो बॉल्स को इसमें डालेंगे। और इस चीज़ का आप ध्यान रखिए कि ज़्यादा हीट में अगर आप गुलाब जामुन को फ्राई करते हैं तो ये तो ऊपर से पक जाएँगे, लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएँगे। इसीलिए मीडियम हीट में ही आप गुलाब जामुन को फ्राई करें। और इस चीज़ का ध्यान रखिए कि आटे का जब भी गुलाब जामुन आप बनाएँ ना तो आप चाशनी पहले तैयार कर लें। क्यों? या आगे मैं आपको बताती हूँ। गुलाब जामुन को उलट पुलट करते हुए फ्राई कर लेंगे। हल्के से ही इसको पलटेंगे। मैं चाशनी को गैस पे गरम कर रही हूँ, ये देखिए। तो जब तक मैं पूरा गुलाब जामुन को फ्राई नहीं कर लूँगी, तब तक मेरा चाशनी गर्म होता ही रहेगा। इधर गुलाब जामुन को भी मैं डार्क कलर का कर ली हूँ फ्राई। अब मैं इसे गर्म चाशनी में मैं डाल दूँगी। यही रीज़न था कि पहले चाशनी तैयार करने का, कि इससे क्या होगा कि गुलाब जामुन एक तो साइज़ में डबल भी होंगे और सॉफ्ट भी बनेंगे। इसीलिए गर्म करते हुए चाशनी में मैं बोली थी आपको कि सारे गुलाब जामुन को डालने के लिए, देखिए साइज़ में कितने बड़े हो गए हैं। अब ये खाने के लिए रेडी है, आप चाहे तो फिर दो घंटा भी आप रख सकते हैं, लेकिन साइज़ ये बड़े हो चुके हैं। अब मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। मैं आपको एक गुलाब जामुन कट करके दिखाती हूँ ये कितना सॉफ्ट और जूसी तैयार हुआ है। तो करते समय आप देख रहे हैं ना कितना सॉफ्ट हुआ है। तो एक बार मेरे कहने पे गेहूँ के आटे का गुलाब जामुन ज़रूर बनाइएगा। अगर मेरे रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आज की रेसिपी पसंद आई हो तो एक लाइक कर दें। तो मैं आपसे अगली रेसिपी मिलती हूँ। Take care and bye.